अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू GFXMentor। मैं आपका टीचर इमरान और आज का जो हमारा टॉपिक है वो है Exposure adjustments की सीक्वेंस में Exposure. Exposure भी वैसे ही काम कर रहा होता है जैसे levels या curves वगैरह काम कर रहे होते हैं, लेकिन कुछ छोटी सी बहुत सिंपल सी उसमें कुछ डिटेल्स हैं। लेकिन एक और चीज़ है जो कि है image rotation. मेरे कैमरे में मसला ये है कि अगर मैं कोई चीज़ वर्टिकल तस्वीर लेता हूँ तो वो Photoshop में ला करके मुझे यूँ देता है एंड then फिर मुझे सीधा करना पड़ता है। तो सीधा कैसे करेंगे वो भी देखेंगे और Exposure भी कैसे करेंगे वो भी देखेंगे। आइए स्टार्ट करते हैं। ऑलराइट, वेलकम बैक। ये जो एक तस्वीर यहाँ पर आपको दिख रही है बहुत ही खूबसूरत सा आर्किटेक्चर है। लाहौर की एक बहुत पुरानी मुगल्स के दौर की मॉस्क है, वज़ीर खान मॉस्क। ये वहाँ के सहन का एक जगह थी and it was very beautiful. So yes, इसको मुझे पहले तो करना है सीधा और उसके बाद हम देखेंगे Exposure. तो सीधा करने के लिए बड़ा सिंपल सा काम है। Image के मेन्यू में जाएंगे, image rotation, यहाँ पे एक दिया हुआ है आपके पास 180 डिग्री, दूसरा है आपके पास 90 degree clockwise and then 90 degree counter clockwise. मैं इसको 90 डिग्री काउंटर क्लॉकवाइज कर रहा हूँ, दैट मीन्स कि ये यूं हो जाएगा 90 डिग्री। सो इसको जैसे ही मैं क्लिक करूंगा ये आपका image सीधा हो गया। नाउ अगर आपको मज़ीद कुछ स्ट्रेट करना है, जैसे मुझे फील हो रहा है कि इसको ज़रूरत है करने की, तो let's go and check this. ये क्रॉप टूल ले रहा हूँ मैं और इस क्रॉप टूल में यहाँ पर आपके पास स्ट्रेटन का ऑप्शन दिया हुआ है। इससे अगर आप ड्रैग करें इस लाइन पर सीधे सीधे, थोड़ा सा, बहुत थोड़ा सा तिरछा है, इसको मैं ये कर रहा हूँ, दैट्स इट. इसने सीधा कर दिया। यहाँ से चेक पे क्लिक कर दें एंड डन, ये हमारा image हो गया स्ट्रेट। ऑलराइट, अब मुझे इसमें करना है Exposure. नाउ देखें गौर से कि ये image में इस आर्च के अंदर वाला पोर्शन है ज़रूर, लेकिन बहुत ज़्यादा डार्क है। मैं ये चाह रहा हूँ कि ये जो अंदर वाला डार्क एरिया है ये भी नज़र आए और बाकी सारी चीज़ें भी नज़र आए। सो मैं सिंपली यहाँ जा रहा हूँ अपने एडजस्टमेंट लेयर में और यहाँ से मैं ले रहा हूँ Exposure. ओके, सो Exposure में अगर आप देखें तो हमारे पास यहाँ पे कुछ प्रीसेट्स दिए हुए हैं, minus one, minus two, plus one, plus two. मैं इन प्रीसेट्स पर नहीं जा रहा हूँ, इंस्टेड मैं यहाँ पे जो ये तीन स्लाइडर्स हैं मैं इनसे बात कर रहा हूँ अभी, ठीक है। So first of all exposure, offset and gamma correction. याद रखिएगा, देखें किसी भी image में तीन लाइट के टोन्स होते हैं, एक शेडोज होते हैं, एक मिड टोन्स होते हैं और एक हाइलाइट्स होते हैं। यानी हाइलाइट्स वो एरियाज जहाँ पे सबसे ज़्यादा लाइट है और शेडोज वो एरिया जहाँ पे सबसे ज़्यादा अंधेरा है और मिड टोन्स उनके ऑफ कोर्स बीच की चीज़ है।
ऑलराइट, सो Exposure सबसे पहले याद रखिएगा ये आपके हाईलाइट्स पर ज़्यादा अफेक्ट कर रहा होता है। सो फॉर एग्जांपल अगर मैं कम करने लगूंगा तो जो हाईलाइटेड एरियाज हैं वो भी डार्क होने लग जाएंगे। एंड सिमिलरली अगर मैं बढ़ाऊंगा, सीरियस क्या हो रहा है कि जितना हाईलाइटेड एरिया है वो बहुत ज़्यादा ब्राइट हो रहा है। ऑफ कोर्स अंदर वाली चीज़ें भी ब्राइट हो रही हैं, लेकिन मैं इसको कर रहा हूँ रीसेट, ठीक है। दूसरी चीज़ है ऑफसेट। ऑफसेट आपका काम कर रहा होता है शेडोज पर। सो अगर मैं इसको कम करूंगा तो देखें शेडोज और डार्क हो गए, और अगर इसको मैं बढ़ाऊंगा तो शेडोज में ये ग्रे कलर ऐड करना, मतलब किसी हद तक वो ब्राइट करना शुरू कर रहा होता है। सी ऑब्वियसली शेडोज के एरिया में हमारे पास ऑलरेडी इतनी ज़्यादा डिटेल्स मौजूद नहीं है, तो जैसे हम इसको बढ़ाएंगे तो वो बहुत ज़्यादा ग्रे ऐड करना शुरू कर देता है। थर्ड ऑप्शन जो है हमारा, that is gamma correction. Now gamma is mostly for mid tones and seriously ये चीज़ आपको सबसे ज़्यादा काम आएगी। सो, अगर मैं इसको पीछे की तरफ ला रहा हूँ, याद रखिएगा कि गैमा को पीछे की तरफ लाएंगे तो ब्राइट होगा, आई मीन लेफ्ट साइड पे, और अगर राइट पे लेके आएंगे तो डार्क होगा। सो, मैं इसको थोड़ा सा पीछे ला रहा हूँ, राइट, एंड साथ ही साथ मैं Exposure को बहुत धीरे धीरे से थोड़ा थोड़ा सा आगे बढ़ा रहा हूँ। नाउ याद रखिएगा कि इन दोनों तीनों वैल्यूज़ को हमें साथ साथ एडजस्ट करना होगा, ऐसा ना हो कि आप कुछ ज़्यादा किसी चीज़ को कर दें। जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ की डिटेल्स मैं नहीं चाह रहा हूँ कि ख़राब हो, तो मैं अब मज़ीद इसको तो नहीं छेड़ता, राइट। ये बस समझ लें, इससे ज़्यादा अगर मैंने बढ़ाया तो यहाँ की डिटेल्स ख़त्म हो जाएंगी और ये मैं कतई तौर पर नहीं चाहूँगा। नाउ अब आ जाए यहाँ ऑफसेट पर। अगर मैं ऑफसेट को थोड़ा सा भी आगे बढ़ाता हूँ, फिर वही डल सा ग्रे आ रहा है। एटलीस्ट इस image में इसका कोई इतना ज़्यादा फ़ायदा मुझे नज़र नहीं आ रहा। बहरहाल बहुत थोड़ा सा मैंने इसकी वैल्यू को बढ़ाया है, right. And gamma correction and थोड़ा सा Exposure को मैं कम कर रहा हूँ ताकि कुछ मज़ीद डिटेल्स आ जाएं। दैट्स इट। इससे ज़्यादा इसमें मज़ीद डिटेल्स नहीं आ सकती। ऑलराइट, सो यस, ये image अगर आप देखें तो पहले कुछ ऐसा था, अब ये ऐसा है। ऑफ कोर्स इतनी ज़्यादा डिटेल्स नहीं आई हैं और मैं कतई तौर पर चाहूँगा भी नहीं कि इसमें मज़ीद डिटेल्स निकाली जाएं। हाँ, ये याद रखिएगा कि आपके पास ऑप्शन ज़रूर है कि आप और ब्राइट करना चाहें तो कर सकते हैं। नाउ फॉर एग्जांपल समटाइम्स हम ये कर सकते हैं कि जी मैंने इसको Exposure इतना बढ़ा दिया, राइट, लेकिन यहाँ से जो डिटेल्स गायब हो गई हैं इनको हम वापस लाने के लिए ये कर सकते हैं, यहाँ मास्क पर आकर के अपना, अ, ब्रश लेकर फ्लो थोड़ा सा कम कर दें और ब्लैक फेरना शुरू कर दें एरियाज पे, तो ये है कि कुछ डिटेल्स आपकी वापस आ जाएंगी। ऑफ कोर्स ये यहाँ पर अब Exposure अप्लाई नहीं हो रहा। सो अगर आपको ऐसे अच्छा लग रहा है दैट्स फाइन, अगर आपको ऐसे अच्छा नहीं लग रहा दैट्स टोटली फाइन, कोई मसला नहीं है। चॉइस इन दी एंड आपकी अपनी होती है, राइट। सो आई होप आप लोगों को ये Exposure का पैनल भी समझ में आया होगा और ये वीडियो भी पसंद आई होगी। पसंद आई तो लाइक एंड सब्सक्राइब जल्दी से। Thank you.